Parvinder Sethi जी आपके पास आते हुए, क्योंकि मैं ये समझती हूं कि संसद भवन के अंदर ए पहले जाना इतना आसान नहीं है सर। तमाम तरीके के सिक्योरिटी मेजर्स होते हैं, फ्रिस्किंग होती है, आपकी जांच होती है, मेटल डिटेक्टर्स होते हैं, और ये बात बिल्कुल एलिजिबल है जोशी जी जो कह रहे हैं कि आपको बारूद अगर आप लेके जा रहे हैं स्मोक गन तो उसके लिए तो सर माचिस भी चाहिए, बिना माचिस के आप नहीं जा सकते।
बिल्कुल।
कैसे इतनी लेयर सिक्योरिटी फेल हो गई और दर्शक दीर्घा में दो आदमी पहुंच गए जो जंप करके इस तरीके से सांसदों के बीच चले जाते हैं और उनके पास स्मोक गन होती है।
देखिए, सबसे पहले तो आज का दिन वो दिन है जो 22 साल पहले जो पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ था और जो नौ लोग शहीद हुए थे उनको शत शत नमन और श्रद्धांजलि देने का दिन था और बड़ा सेंसिटिव दिन था। सिक्योरिटी लैप्स हुआ डेफिनेटली, लॉ एंड ऑर्डर का फेलियर हुआ है, इंटेलिजेंस का फेलियर हुआ है। जब बार बार धमकियां मिल रही थी, देखिए पुन्नू की भी धमकियां मिल रही थी, उधर से भी धमकियां मिल रही थी, उसके बावजूद जो बड़ी बड़ी एजेंसियां हैं हमारी, चाहे रॉ है, सीबीआई है, सीआईडी है, उनका लैप्स कहीं ना कहीं लैप्स है।
हम्म
और ये बात उनको माननी पड़ेगी कि एक व्यक्ति अगर एक सांसद उनके रेफरेंस के बिना पास नहीं बनता, उस सांसद का भी नाम आया और लोग अंदर एंटर कर जाते हैं। मैं कह रहा हूँ चलो एक नॉर्मल प्रक्रिया है कि आम लोगों के लिए एक पास बनाए जाते हैं और एमपी
हम्म नहीं सर, उसके लिए तो बाकायदा एक आधिकारिक वेबसाइट है, आप उस पर जाकर अपना पास भी बना सकते हैं।
जी बिल्कुल।
दो तरीके से आप एंट्री कर सकते हैं, एक आप दर्शक दीर्घा में बैठ सकते हैं, दूसरा आप म्यूजियम की तरफ भी जा सकते हैं।
नहीं, वो वो बात नहीं, ये तो तरीका है, लेकिन आप देखिए ना, वो लोग जब अपने पैरों के अंदर, जूतों के अंदर स्मोक गन, स्मोक पॉट जो के लिए जो बम टाइप पटाखा लेके गए, वो कैसे ले गए?
तो ये तो तरीका है घुसने का। हाँ। हम्म
सिक्योरिटी इतनी हाई अलर्ट सिक्योरिटी, जो पार्लियामेंट, जो देश की, देश का मंदिर है, और वहां पे पार्लियामेंट से ज्यादा सुरक्षा मेरे हिसाब से देश में कहीं पे भी नहीं है।
बिल्कुल।
अगर वहां पे सिक्योरिटी लैप्स होता है तो कॉमन मैन की सुरक्षा कहां पे है? इसके लिए देश के गृह मंत्री जी को जवाब देना पड़ेगा देश को कि ये पार्लियामेंट, ये जो लैप्स हुआ है, ये देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विषय है।
हम्म हम्म
अगर वहां पे बहुत बड़ी घटना को भी अंजाम दिया जा सकता था, उन्होंने ये उपस्थिति जाहिर की है, ये तो हम सिर्फ स्मोक गन दे रहे हैं, हम आपको वार्निंग दे रहे हैं, हम यहाँ पे कोई बड़ा धमाका, कोई बड़ी दुर्घटना को अंजाम दे सकते थे।
हम्म
आपकी सिक्योरिटी जो है वो फेलियर है, आपकी जो इंटेलिजेंस है वो फेलियर है, आपका जो लॉ एंड ऑर्डर है वो फेलियर है। देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विषय है।
और कई।